देखो, वो हलवाई सिर्फ अपनी बासुरी बजा रहा है और लुचानिया अपने आप बन रही है यह तो मैं आपका स्वागत है, यहां सारे मादन ऐसे ही कमाल के है मैं भी बजाऊंगा तुम भी बजा के देख लो बस किजी उस्ताथ, हमारे कान के पर्दे भड़ जाएंगे कोई बात नहीं, अपना मू मीठा करो मुझे खुशी है कि तुम लोगों को ये जगे अच्छी लगी अरे वो देखो में कर खुशी होई दोस्ता हमें भी क्या सब के पास यहां अंदर अलग माद ये यंत्र है हाँ है तो सब के पास लेकिन मेरा यंत्र सब से खास है अरे अरे ये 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 पैम, अवो तो सब कैसे माचरा अब भीम के माचरे की बारी बचो रगता है ये खराब हो गया है अगर मैं जानता हूँ इसे कहाँ ठीक करवाना है इस बार तो तुम गए प्रिंस मार अदे ये क्या हुमारे आते ही इनका काम कैसे ठप पड़ गया इनने खुद काम बंद किया हुम् मेरा शक सही निकला प्रिंस मार्स का यंत्र जहां भी बच रहा है वहां दूसरे यंत्र ठप पड़ रहे है मगर दूसरे यंत्र के ठप पड़ने से मेरे यंत्र का क्या लेना देना इसका जवाब तो हमें सादू महराज ही दे सकते हैं सादू महराज वहां हैं सादू महराज की ये हालत किसने की मैंने उन्हें सुरक्षित रखता है गुलन जादुगर्नी तुम्हें तो सादू महराज ने योत्नों से बाहर निकाल दिया था हां मैं वापस आई हूँ अपना बखलाले ने मैं किसी को भी अपने नई अंत्र से मूर्थी बना सकती हूँ मैंने तुम्हार वाद्य खराब कर दिया गुलन जादू सुपाभी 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 तुम्हें जादू टाला था कि वो दूसरे यंत्र बिगार दे मैं तुझे नहीं छोड़ोंगी जादू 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 इसकी सारे जादूइ टाकते बताओ और सब मूर्थी के व्यासी आजाद हो जाएंगे अपने पैरों को पहलाओ और इस छणी को अपने एर्दगेर घुआओ इस तरह अच्चो और ध्यान लगो अब कुछ कदम आगे भूकर हलके से उश्ड़ो ध्यान लगा के ध्यान लगा के तुरे हाट सुझे लगे बहुत अच्छे भीम यह तो वही लोग है जो हमें पहले मिले थे कुप्ति ग्रशांती का प्रतीक है हमें तो सिर्शित्रा पता है कि कुप्ति ग्रश समर्था क्यूब का ग्रश और हम उसे लेने आए है और अगर तुम चाहते हो कि कुप्ति ग्रशांती का प्रतीक मना रही थी तो हमें चुप्चाप उस क्यूब को ले जाने दो प्रतीक नहीं है तुमने इनके साथ क्या किया और मैंने एक ऐसी तेज फ्रिक्वेंसी वाली आवाज धून निकाली है जो इन्हें जल्दी से कमजोर बना देता है इनकी हालत तो और खराब होती जा रही है पर तुम्हें उन लोगों को क्योग ले जाने से रोक ना पोगा मेरी शुपकामना है आपके साथ है उस्ताद मेरी भी शुपकामना है तुम्हारे साथ है मच्छू क्योंकि इस दर्वार से सुरक्षा कवच पर हमला तुम करोगे चलो सेना हमें उन एलियंज को रोकता है तुम उस पिजिने को तोड़ाए क्योग मेरा थे अम मुझे कोई नहीं रोक सकता मैं अंत्रेक्ष पर राज करूंगा हम तब तक लड़ेंगे जब तक हम जीत नहीं जाते चलो दोस्तो इसे चारो तरफ से घेर लो अगर मुझे शोर का सामना करना है तो मुझे और ताकत की जरूरत पड़ेगी अ बहुत हो गाया अब भरत इस कसीो गया क्योंकि क्यूब मेरे पास है अब ये क्यूब अपनी सही जगा पर जाएगा तुम सब ने हबारी अच्छी खातिरदारी की है तो इनाम के तौर पर मैं तुम्हें जाने नहीं दूंगा कौन हो तुम ओ वुल्चर्स के महान क्याप्टिन हमें दुख है कि आप इन हल्लास को तो यहां लाए हमारे बिना हल्लास का खेल अजूरा है हम आपके सामने पेश करते हैं बाट और चुटकी का खौप सरफ नाजू किसकोट और राजू किसकोट अज़के अंतिम पड़ाओ में सुपा भीम क्याप्टेन उमीद है तुम्हे मेरा अंतिम्दाओ अच्छा लगेगा भीम लेट्टू भीम सुपा भीम सुपा भीम सुपा भीम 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 तुम सब ने हमारी चान बचाई तुम सब का बहुत बहुत शुक्रिया हल्ला और गुल्ला तात रहे तो बड़े से बड़े दुष्मन का खेल कत्म कर सकते हैं हां हमें माफ करना हमें लगा जमीन पर कोई नर्म गालीचा बिछा हुआ है हमें बर्फीले तूफान से बचने के लिए इस ग्रह पर उतरना पड़ा हमारे ग्रह पर महमान आये हैं और कोई साधारन महमान नहीं ये तो स्काई ड्रैगन रीम और उसके दो हैं कुवा ग्रह पर आप सबका स्वागत है मिरा नाम कोदार है और ये है मिरा भाई जोदार हम कोवास का नित रुट्व करते हैं शुक्रिया ये किस चीज से बना है? कितना लचीला है! सिर्फ हमारे ग्रह पर के के नाम का एक लचीला पदात उबता है हम उसी से बुनाई करते हैं और कोवास में से सबसे अच्छी बुनाई मैं करता हूँ नहीं सबसे अच्छी बुनाई मैं करता हूँ नहीं मैं करता हूँ मैं करता हूँ मैं तुम्हें पॉप कर दूँगा यह कोवास बड़े प्यारे है यह तो सज में बड़े तेज हैं यह तो वही बरफीले गोले हैं हमें उपर उड़कर इन बरफीले गोलों को रोपना होगा तुम के कहते वो भी यह तो बहुत सारे हैं कुणार आओ इस बरफ के गोले को पॉप करते हैं तुम ठीक तो हो कुणार चुम हो तुम हो अब हम क्या करेंगे हाँ रास्ता बिल गया ही ने कहा था कि सारे अंतरिक्ष में को आस से अच्छी बुनाई कोई नहीं कर सकता मैं चाहता हूँ कि तुम सब कोवास मिलकर एक बड़ी सी चादर बुनो जितनी जल्दी हो सके मेरे पास एक तरकीव है तुम बहुत अच्छी बनाई कर रहे हो चलो और चल्दी करो बर्फ के गोले इस चादर पर गिरते ही वापस पीछे की तरफ उचल जाएंगे और अब बारी है इस बर्फीले तुफान को पूरी तरह फ़त करने की भीम पहले लड़ू तुम ने हम को आस की जहन बचाई है आटाई करे अचल करें को जाएंगे ऑल्दी ने पसी साहएंगे अचल करेंगे कि लिए झाल एंज एंपर रहा है डोब्स होँ चुआ खाती तरहा है प्लाष में और शेन करेंगे खर जर वेंगे और चुआ कराश कराशन रहाएंगे झाल पाँ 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 क्या बादए पी? स्कार्ट्रागेव हो गया इन्वे धनुष पे खेल आज आप हम सब को शांती दूद के खास मुख्य कार्याले में लेके जाने वाले थे ना? बिल्कुल, तू तयार हो ना? तयार यहां का मौसम कितना सुहाना है कितनी सुनेहरी धूप है और कितनी ताजी और ठंडी अवा कितनी धूद उड़ाई तुमें बाबारे माफ करना नोबू, मैंने देखा नहीं अरे चुगरे नोबू, इसकी बात का बुरा मत मानना स्काइड रागन यह हमेशा ही चिटचड़ा सा रहता है वैसे यहां आनी के रिए शुक्रिया दोस्तों मैं सोबू हूँ और यह नोबू है हम मौजोग रह के रखवाले हैं स्काइड्रागन ने हमें मौजोग रह के बारे में बहुत सी खुबसूरत बाते बताई है उन्होंने कहा कि तुम्हारे पास एक जादू ही क्रिस्टल है जो मौसम पर नियंतरन रख सकता है हां बबा हां तभी तो इस ग्रह का मौसम हमेशा सुहाना होता है मेरे पिछाओ अब यह बताता हूं हाहा कितनो सुन्दर रही यह मता रही शेड की जादू ही कुपी अब यह मेरी है कभी नहीं हाह इदार फूफांगी हाह ओ नहीं उसे वो टूपी मिल गई यह क्या नाटक कर रहे हो तुम बता नहीं यह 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 मैं नहीं कर रहा यह टूपी मुझसे करा रही है अभीम यह क्या हो रहा है अरे अभीम किदर है पूदा की सरपर जो टूपी है वो नकी है भीम अभीम यह वाइ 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 मैं भीम उप्ड़ क्या गए काम से हाँ हाँ वाइ वाइ वअ वो पास आरहा है, वो वो अमारी जटनी बना दूएगा, नहीँ मजचाब, मजचाब भूलो, इसमें जलाओ अरकिता दोस्तों, चलो यहां से बहुत अच्छे भी, अब ये टोबी शांती दूद को तौफ देंगे इससे पहले कि वो दोनों फिर से आ जाए उनकी फिक्र मत कीजिए, स्काई जागन अब काफी देर तक वहां से नहीं निकल पाएंगे वो लगता है, यह खराब हो गया है खराब हो गया मत क्राब, तुम्हारा दिमाग खराब हो गया है स्काई ट्रागन, मैं आपको ही ढून रही थी मेरा बेटा मुजी गलती से प्लानेट बड़पन में प्रवेश कर गया आप ही है जो मेरी मदद कर सकते हैं मुजी को सही सनामत वापस लाने में क्या प्लानेट बड़पन ये ठीक नहीं हुआ मिंकी घबराओ मत मिंकी, हम सब तुम्हारे बेटे को वापस ले आएंगे क्यों दोस्तों भीकर, सच में तुम मेरे साथ जल्दी चलिए ये जगह कितनी विशाल है ये जगह क्या है? उताओ फुम्हार इसे ये कंटी तकता है मैं एटेक्टियू बलत रहा थू ये कंटी तकता है मेरा अंकला सूख रहा है इन पानी की बोदलों को बहुत सभाल कर रखना ये दुनिया सारा पानी और नमी जूस लेता है ये दुनिया मेरे दोस्त बिटल्स का घर है येक्षी अजिंसी जवा है स्टाइब सकते हम खपल शिक다 कि का कि कोई बचाओ मुझे पूस्तार पूठ्टे हैं अब हम अपके नीचे डब गए हैं जलो, यहां से जल्दी निकलते हैं वो देखो, मूसी मिल गया, वो उन बूड़ास के बीच नाच रहा है क्या, बूड़ास के बीच, बूड़ास उसे कुछ अर्सक्थी है, अब क्या होगा, मैं उसे लेकर आता हूँ शिरार्थी बच्चे, पता है, तुम्हारी मा तुम्हारी कितनी चिंता कर रही है, और तुम यहां बस्ती कर रहे हो, चलो, घर जाने का समय हो गया मूसी, बदमाशी की भी हद होती है, तुम्हें डर नहीं लगता कितना प्यारा है ना यह है, हमें इस ग्रैस से जल्दी बाहर निकलना चाहिए यह है कौन? नमस्ते, कैसे हैं आप? बच्चों, वो नहीं उठेगी, यही हमारी रक्षा करती है सारी मुश्किलों से, हम हमारा पानी खुद बनाते है मगर हमारी रक्षक को पानी की जरूरत है एक समय था, हमारी दुनिया खुशियों से भरी हुई थी बच्चे पेड़ की देवी की च्छाओं में खेलते और वो हमें हर तरा के प्रतोप से बचाती एक दिन एक कुष्ट पेड़ ने हमारी समीन को सुखा कर दिया पानी की एक बून भी नहीं बच्ची हमारे लिए और पेड़ की देवी कहरी नीद में चली गई वो पानी तब रहा करेगा जब हम उसे अपना भगवान मान लेंगे इस मसले का हल क्या है महराज उस पेड रुपी दानफ के पटाई कर हमारी देवी को जगाना होगा पानी पर सब का हक है चिंता मत कीजे महराज मैं आपका पानी आपके पास वापस ले आऊँगा मैं ये खेलूँगा सोन लगा के मैं तो ठक गया अब नीचे उत्रूँगा उत्र जाए उस्तार क्या हुआ जगू? काश यहां एक मेरी गो राउन होता तुमने सोचा हमने किया अभी लादे है मेरी गो राउन वाँ भी यह तो बहुत ही सुन्दर है और इनी हालातों में आकाश धारा पर पड़ा एक भ्यानक काला साया अंतरिक्ष के तानाशा लार्गा दर को भी दरा जाए ऐसा है लार्टा का कहर क्या इसका मतलब महारानी अर्वी अब नहीं रही स्काइड्रेगन यह जगा शांदर तो क्या शांदर भी नहीं लगती लार्टाक के हमले के बाद राज का यही हाल है रानी अर्वी के पुराने सलाहकार योलिस अब राज की बागतूर सभालते हैं योलिस लार्टाक ने सिर्फ उन्हे ही कैसे छोड़ दिया स्काइड्रागन हमारे शहर की रक्षा करने के लिए शुक्रियां आपने देखा होगा वजीर योलिस इसमें भीम और उसके दोस्तों का भी बहुत बला हत था हाँ बहुत ही बहादूर हो तुम भीम बिना सोचे दूसरों की जान बचाई और कलूप से भीड़ गए यह भी नहीं सोचा के इसमें तुम्हारा फाइदा नहीं नुकसान हो सकता है खुद के फाइदे से जादा कीमती होती है किसी की जान ऐसा हमारा मानना है वजीर यॉलिस खैर मैं तुम्हार और तुम्हारे दोस्तों का बहुत आभारी आज रात तुम सब राजमहल में रहोगे खास महमान बढ़कर मैं खास दावत राखी इंतिजाम करूगा राजमहल में वजीर यॉलिस आप तो बड़े बाहदों रहे होंगे राज घराने का दूर का रिष्टेदार हूँ थोड़ी बहुत अलवार बाजी मुझे भी आती है में हमने सुना कि आकाश धारा पर ऐसा खतर्नाग हमला हुआ था कि उसकी रानी भी बच न पाई पर आप बच गए हम भी लाड़ाब जैसे खतर्नाक और ताकत्वर योधा से अब हम कहां जाएंगे आगे तो कोई रास्ता ही नहीं हो सकता है कोई गुप्त रास्ता हो ऐसा चमचमाता लाल तो मैंने पहले भी कहीं देखा है मेयार का दिया मूम का टुकड़ा कर दो अ? सुपावी तुमने मुझ से भिड़ कर होग अपने अंत को नोता दिया है भीम अब तो गए याँ भीम याँ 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 हाँ याँ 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 भीम दोने काल तलवार कीच्छ निकाली याँ याँ रानी अर्वी शुक्रिया भीम तुमने आकाश दहारा को उसका राजकुमार पुलक लोटा दिया पुमने अर्वा करे सकति अञर्वे तॉक्रिया अर्वा व्र आकाश राजकुमार भीम तुमने दुमार भीम।